हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम आपको ललिता माता के दर्शन कराने ले चल रहे हैं, जहां जो कि बहुत ही बड़ा शक्तिपीठ है, जहां पर सती माता का हृदय गिरा था। तो आज हम वहीं पे आपको ले चल रहे हैं और वहीं के दर्शन आपको कराएंगे। फ्रेंड्स, ये हम रास्ते में हैं, जा रहे हैं और थोड़ा सा मौसम ख़राब हो गया है तो हम लोगों ने अपनी गाड़ी रोक ली है और यहीं पर ठंडी ठंडी हवा खा रहे हैं। और जामुन का एक बहुत बढ़िया सा पेड़ हमें दिखाई दे दे गया है और जिसमें काले काले पके हुए जामुन लगे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये जामुन का पेड़ है। हमारे भैया इस पे चढ़ने जा रहे हैं और कह रहे हैं कि हम आप सबको आज जामुन खिलाएंगे। तो आप देखिए कि ये चढ़ रहे हैं पेड़ के ऊपर और हम सबको जामुन खिलाने जा रहे हैं। तो आप देखिए और इंजॉय करते रहिए, हमारे साथ चलते रहिए, हमारे साथ बने रहिए। पूरी वीडियो में हम आपको बहुत अच्छे अच्छे मंदिर दिखाएंगे, बहुत अच्छे अच्छे शिव जी की महिमा के बारे में भी बताएंगे और हनुमान जी के दर्शन भी हम आपको कराएंगे फ्रेंड्स। तो आप देखिए, ये हम लोग रास्ते में रुके हुए हैं और जामुन खा रहे हैं। ये पेड़ जो लगा हुआ है जामुन का, इसमें बहुत सारे जामुन लगे हुए हैं और काले काले जामुन हैं। तो आज हम सब मिलकर जामुन खाएंगे, बच्चे भी खाएंगे और सभी लोग बहुत खुश होंगे। हम लोग आठ दस लोग गए हुए हैं, हमारी बहन, बहनोई, मम्मी, भैया, भाभी सभी लोग हैं, बच्चे हैं हमारे साथ में। तो हम सब लोग आज सबको एंजॉय करा रहे हैं। आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है। ये भैया हमारे पेड़ पे चढ़ के डाली हिला रहे हैं, तो जो पके हुए जामुन हैं वो नीचे गिर रहे हैं और बच्चे उनको उठा उठा के बड़े खुश हो रहे हैं कि उनको आज जामुन पेड़ के नीचे से खाने को मिल रहे हैं। तो आप देखिए फ्रेंड्स, बच्चे कितने खुश हैं। हम सभी लोग रास्ते में एंजॉय करते हुए जा रहे हैं। एंजॉय करते हुए माता जी के दरबार पहुंचेंगे। ये सभी बड़े खुश हैं और अपने अपने मन के मुताबिक जामुन खा रहे हैं। हम लोग चल दिए हैं फ्रेंड्स, जा रहे हैं। मौसम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी हवा चल रही है। हम लोग आश्रम पहुंच गए हैं। ये आश्रम नेमसार में दरोगा बाबा के नाम से फेमस है। ये दरोगा बाबा का आश्रम है जहाँ पर हम लोग आए हुए हैं, रुके हुए हैं। यहीं पर हम लोग रुकेंगे लगभग बारह, साढ़े बारह बज गया है तो हमें पता चला है कि मंदिर सारे बंद हो चुके हैं। तो दो बजे के बाद ही मंदिर खुलते हैं तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा विश्राम कर रहे हैं। यहीं पे हम लोग खाना वाना खाएँगे और चाय नाश्ता करेंगे। तो ये हमारे दरोगा बाबा जी के आश्रम का किचन है। आप देखिए, हम लोगों ने यहीं पे चाय बनाई है। चाय वाय हम लोगों ने पी है। काफ़ी अच्छे से हम लोगों ने आराम कर लिया है। आप देखिए, बहुत बड़ा आश्रम है। यहाँ सभी लोग आराम कर रहे हैं। यहाँ बहुत सारे बंदर भी हैं जो बच्चों को बहुत मन भा रहे हैं। वो बंदर को देखकर बहुत खुश हो रहे हैं। आप देखिए फ्रेंड्स, कितना बड़ा आश्रम है। और ये बरगद का पेड़ है। हम लोग बरगद के पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं। वहाँ पे बहुत सारे नींबू के पेड़ भी लगे हुए हैं तो हम लोगों ने दो चार नींबू भी तोड़े हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम तोड़ रहे हैं नींबू। आपको दिखा रहे हैं कि हम लोग पेड़ से नींबू तोड़ रहे हैं वहाँ पर। तो आश्रम में आके हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है। लॉकडाउन की वजह से हम लोग बहुत दिनों से बाहर नहीं गए थे तो आज बहुत दिनों बाद हम लोग बाहर आए हैं। तो अब हम तीन बजे के करीब वहाँ से निकल लिए हैं। तो ये हम आ गए हैं शिव जी के मंदिर में। तो यहाँ पर शिव जी की अद्भुत महिमा है। ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर जिस जो भी चढ़ावा चढ़ता है, अगर भोले बाबा उसको स्वीकार करते हैं तभी वो पानी के अंदर जाता है, क्योंकि यहाँ पर शिवलिंग पानी के अंदर है फ्रेंड्स। तो यहाँ की लीला बड़ी ही विचित्र है। सब लोग प्रसाद लेकर जा रहे हैं। यहाँ पर प्रसाद में सभी लोग दूध, केला, बेलपत्र, अनार, जो भी फल हैं हम वहाँ पर चढ़ाते हैं। तो आप देखिए, ये देखिए नंदी जी दिखाई दे रहे हैं और इसी के आगे जो कुंड बना हुआ है वहाँ पर शंकर जी की शिवलिंग स्थापित है फ्रेंड्स। तो सभी लोग इसी पानी में अपना जो भी चढ़ावा होता है चढ़ाते हैं। अगर भोले बाबा उसको स्वीकार करते हैं तो वो अंदर चला जाता है और नहीं स्वीकार करते हैं तो वो ऊपर पानी में तैर जाता है। तो ये बहुत ही अद्भुत मंदिर है। तो मुझे यहाँ पर तो बहुत अच्छा लगा फ्रेंड्स, इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना हम आपको भी दर्शन करा दें। इस मंदिर का नाम है रुद्रेश्वर महादेव मंदिर। ये रुद्रेश्वर महादेव मंदिर निमसार में ही स्थित है, ये सीतापुर में है। तो अगर आप लोग लखनऊ से हैं या कहीं से भी हैं तो आप लोग एक बार यहाँ पर दर्शन करने ज़रूर आएँ। ये शिव जी का बड़ा ही विचित्र मंदिर है। तो हम लोगों ने दर्शन कर लिए हैं और अब हम जा रहे हैं मेन मंदिर में, जो ललिता माता का मंदिर है। तो हम वहाँ पर जाएंगे दर्शन करने के लिए। फ्रेंड्स, ये देखिए ललिता माता के मंदिर हम आ चुके हैं।
ये पूरा मंदिर ललिता माता का मंदिर है, जहाँ पर माता जी का हृदय गिरा था। तो हम लोग मंदिर के अंदर आ गए हैं। ये बहुत बड़ा सा कुंड बना हुआ है। ये कुंड मंदिर के अंदर है। जब हम ललिता माता के मंदिर में आएंगे अंदर तो ये पहले हमें ये कुंड मिलेगा। तो यहाँ पर सभी लोग अपना स्नान भी करते हैं, अपना पैर वैर धुलते हैं। लेकिन इस समय लॉकडाउन की वजह से हम लोगों को यहाँ आने के बाद पता चला कि मंदिर बंद है। ललिता माता का मंदिर में हम लोग दर्शन नहीं कर सकते क्योंकि लॉकडाउन है और संडे का दिन था, तो इसीलिए मंदिर बंद था। तो हम लोग निराश होकर वापस चल दिए हैं। लेकिन बच्चों को थोड़ा सा घुमा भी रहे हैं कि बच्चे थोड़ा खुश हो जाएं, इतनी दूर आए हैं। तो ये बच्चे बहुत खुश हो रहे हैं यहाँ पर आके। ये हम हमें जो दो चार मंदिर दिखे हैं वहाँ पर हमने थोड़ी सी वीडियो बनाई है। ये हनुमान गढ़ी का मंदिर है। यहाँ पर हनुमान जी विशाल प्रतिमा में स्थापित हैं फ्रेंड्स। यहाँ ये देखिए, ये बाहर की ओर है हनुमान जी और ये भी गणेश भगवान हैं। तो यहाँ पर हमें ये मंदिर खुला मिला है, तो हम सभी लोगों ने यहाँ पे दर्शन कर लिए हैं। अब हम वापस आ रहे हैं क्योंकि हमें माता जी के दर्शन तो हुए नहीं हैं, तो इसीलिए हम लोग वापस आ रहे हैं, अपनी गाड़ी की तरफ जा रहे हैं। सारी दुकानें बंद हैं, लॉकडाउन चल रहा है, इसीलिए सारी दुकानें बंद हैं। कोई सामान हम लोगों ने नहीं लिया है। आते समय हमें एक दुकान दिखाई दी थी तो हमने वहाँ से थोड़ा सा सामान खरीदा था और यहाँ पर हमें कोई सामान नहीं मिला है। प्रसाद के अलावा सिर्फ प्रसाद ही हमको मिला है और सभी दुकानें बंद किए हुए हैं। वापसी हम लोग घर की तरफ आ रहे हैं, लेकिन फ्रेंड्स रास्ते में बहुत तेज़ से बारिश होने लगी है, तो हम लोग बारिश का आनंद लेते हुए धीरे-धीरे अपने घर की तरफ आ रहे हैं। तो आपने देखा होगा, आपको शिव जी का मंदिर तो बहुत अच्छा लगा होगा क्योंकि वो मंदिर मुझे भी बहुत अच्छा लगा। तो इसी तरह हम लोगों ने दर्शन किए और अपने घर वापस आ गए। Thank you.